Okay guys okay I get it देखिए, अब मैं नागराज की तरह अपनी कुंडलियाँ तो जागृत नहीं कर सकता बट यस जब भी मैं कोई नई कॉमिक्स देखता हूँ तो मेरे अंदर का जो रिव्यूअर है, वो ज़रूर जाग जाता है। और आज मैंने क्या देख लिया है? ये Naagparv. दोस्तों, ये Naaggranth series का दूसरा पार्ट है। और इसका फ़र्स्ट पार्ट आया था Aadi Parv, वो लगभग आठ महीने पहले जब रिलीज़ हुआ था तो उसका भी रिव्यू मैंने किया था। तो मेरे चैनल पर अगर आप चाहें तो उसको देख सकते हैं। और आज हम इसी की बात करेंगे, इसी का रिव्यू करेंगे। But before we get to the review part, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपको सही मायने में इसका लुत्फ उठाना है, इसकी रीडिंग का, इसकी आर्टवर्क का, इसके कैरेक्टर्स का, तो इस कहानी से जुड़ी हुई पिछली सात कॉमिक्स आप ज़रूर पढ़ें। I just list them out for you. Maqbara, Takshak, uh, फिर जो नरकनाशक उत्पत्ति सीरीज थी उसके अंतर्गत जो चार कॉमिक्स आई थी वो ज़रूर पढ़ें, और फिर पिछला पार्ट Aadi Parv. और फिर आप जब यहाँ तक पहुँचेंगे तो आपको जो इस कहानी की पेस है और जो किरदारों का फैलाव है, मतलब उसको आप ढंग से समझ पाएंगे और पूरी कहानी का आप इसको आप इंजॉय कर पाएंगे। सो आइए अब बस शुरुआत करते हैं इस रिव्यू की। तो आइए अब सबसे पहले बात कर लेते हैं Naagparv की टीम की। ये हमने पेज खोला और सबसे पहले हमें नज़र आया ये आभार पत्र, जहाँ पे संजय जी अपने पाठकों का अमूमन धन्यवाद आभार व्यक्त करते हैं। और फिलहाल हम बात कर रहे हैं इस पूरी टीम की, तो जैसे कि आप देख सकते हैं right on the top of it Nitin Mishra ji हैं जो इस कॉमिक्स के राइटर हैं, और वहीं उनके partner in crime Hemant Kumar, जिन्होंने चित्रांकन का काम देखा है। इंकिंग की है विनोद कुमार और जगदीश कुमार जी ने। रंग सज्जा भक्त रंजन की है और शब्दों से सजाया और डिज़ाइन किया गया है इस पूरे पेजेस को मंदार गंगेले और गौरव गंगेले जी ने। आर्ट वर्क में सबसे पहले नज़र डाल लेते हैं इस कॉमिक्स के मुख्य पृष्ठ पर। हेमंत कुमार जी का आर्ट है, विनोद कुमार जी की इंकिंग है और रंग भरे हैं मोइन खान ने। बहुत ही सुंदर दिख रहा है ये मुख्य पृष्ठ। और कहानी की जो थीम है, it's all about self-discovery, ये उसके एसेंस को बहुत अच्छे से कैप्चर करता है। अब अगर क्विकली हम अंदर चलें तो जो पहला पेज है इसका बहुत ही विराट और भव्य शुरुआत मैं इसको कहूँगा। आई मीन जो एपिक प्रोपोर्शंस वाली जो सीरीज़ होती हैं उसमें किसी भी कॉमिक्स में किसी भी पार्ट में अगर फर्स्ट पेज इस तरह का आ जाए तो वो उस पूरी कहानी को ना सिर्फ एक अच्छी शुरुआत देता है बल्कि एक मच नीडेड ग्रैंड्योर भी देता है जो वो डिज़र्व करती हैं। अब ये महादेव जी का जो ये फिगर आपको देखने को मिल रहा है, अगर ये कंप्लीट होता तो इसका एक विजुअल अपील कुछ अलग ही होती। बट एनीवे ये जो कटिंग का मिस्टेक हुआ है इसके ऊपर मैं जल्दी बात करूँगा।
हेमंत भाई का जो ये आर्ट है वो I think Nitin Mishra ji की कहानी के साथ खूब फपता है, ऐसा मैंने नोटिस किया है। जय वीरू की जोड़ी लगती है इनकी। और हेमंत भाई की आर्ट की एक खास बात यह है कि वो मुख्य किरदार को बहुत अच्छे से बनाते हैं, लेकिन जो बाकी किरदार होते हैं, जो बैकग्राउंड में होते हैं, उन पर वो कभी-कभी कुछ खास ध्यान नहीं देते हैं। अब ये कुछ पैनल्स मैं अगर आपको दिखाता हूँ, ये जो फर्स्ट पेज में देख लीजिए, ये जो श्रद्धालु हैं जो स्नान कर रहे हैं, किसी का भी फेस रिकॉग्नाइजेबल नहीं है, बट ठीक है वो चलता है। लेकिन काफ़ी जगह पे आपको दिखने में लगे थोड़ा सा अजीब भी लगता है। जैसे इस पैनल में देखिए जहाँ पे हिंदू मुस्लिम राइट्स होने वाले हैं, ये भीड़ में काफ़ी चेहरे आपको दिखेंगे जिनका फेस बिल्कुल ब्लैंक है, कुछ नहीं है, नाक मुंह आँख कुछ नहीं है। एक दो पैनल्स और दिखा देता हूँ आपको, जैसे यहाँ देख सकते हैं आप, यहाँ भी नहीं है और नीचे भी आपको नहीं मिलेगा। सो, <laughs> कभी-कभी तो मुझे लगता है कि हेमंत भाई के आर्ट को देखकर ही इस कहावत ने जन्म लिया होगा कि भीड़ का कोई चेहरा नहीं होता, क्राउड is faceless. और एक जो बात और मैंने नोटिस करी वो डिस्प्रोपोर्शनेट फिगर वाली थी, वो कहीं कहीं पे नज़र आया, खासकर डोगा में। एनीवे anyway, अगर हम इसको नज़रअंदाज कर दें तो हम आगे चलेंगे और पाएंगे कि इस कॉमिक्स में काफ़ी ऐसे आर्ट पैनल्स हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत बन पड़े हैं, स्पेशली those under water sequences. उसमें से मेरा फेवरेट है ये वाला, जिसमें विसर्पी, तौसी और नागराज को एक साथ देखा जा सकता है। बहुत ही uh, मतलब इसमें डिटेलिंग uh, की है अनलाइक मोस्ट अदर पैनल्स, तो दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और आगे हम बढ़ के देखेंगे तो एक पहले एक ऐड में भी दिखाया जा चुका है ये वाला सीन, जिसमें महाप्रेत नागराज के साथ है। कुछ कुछ विक्रम बेताल वाला फील आपको आएगा, लेकिन दिखने में कमाल लग रहा है। You can see Nagina in the background too. और तीसरा पैनल जहाँ पे हमारे चौदह साल के शो स्टॉपर ध्रुव की ज़बरदस्त एंट्री होती है सर्कस में। सो कुल मिलाकर मेरा निचोड़ ये है कि हमारे जो आर्टिस्ट हैं हेमंत भाई, वो कुछ एक किरदार पे ध्यान ना दें भले ही, लेकिन जब भी कहानी में कोई निर्णायक मोड़ आता है या कोई इंपॉर्टेंट इवेंट होता है तो अपना बेस्ट देते हैं। तो आइए दोस्तों बात कर लेते हैं इसकी कहानी की। Naagparv की जो कहानी है, ये जो कॉन्सेप्ट है, जो इसका आधार है, वो इसके पिछले पार्ट Aadi Parv के दौरान ही पड़ चुका था। I mean the tonality was set back then only. Nagraj जो इसका मुख्य किरदार है, वो दरअसल अपने एक अस्तित्व अन्वेषण अभियान पर निकला हुआ है। थोड़ा ज़्यादा हो गया, okay fine, I will break it down for you. So this cool dude Nagraj is actually out on a self-discovery mission. अब दोस्तों ये जो self-discovery वाला कॉन्सेप्ट है, ये एक श्योर शॉट फॉर्मूला है सक्सेस का। uh, क्योंकि चाहे आप सुपर हीरो की कहानी पढ़ रहे हो या, या एक, एक आम इंसान की, ये जो प्रोसेस है self-discovery वाला, ये इसके दौरान जो आप अपनी मनोभावों को समझते हो, अपनी शक्तियों को पहचानते हो, अपनी प्रायोरिटीज़ को समझते हो लाइफ में, ये एक बहुत ही सक्सेसफुल नैरेटिव होता है, चाहे आप मूवीज़ के माध्यम से देखें चाहे कॉमिक्स के। तो यहाँ पर ये बहुत अच्छा काम करता हुआ मालूम पड़ रहा है।
तो दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है नागराज से और म्यूटेटेड डोगा से, जो कि साथ में मिलकर एक बड़े आतंकवादी हमले के प्रयास को विफल करने की कोशिश में लगे हुए हैं। और जब दो सुपर हीरोज़ किसी कोशिश में लगते हैं तो उसका सफल होना तो जायज़ सी बात है। आ, तो कहानी की शुरुआत भले ही थोड़े धीमी गति से होती है, एक मतलब पेस बिल्ड करने का तरीका बड़ा अच्छा लगा मुझे, लेकिन जब आप शुरुआती कुछ पेजेस से आ, को पार करते हैं तो आप देखेंगे कि कहानी की जो पेस है ना बहुत अच्छी गति से आगे बढ़ रही है। मतलब आप अपने आप को कम्प्लीटली एब्जॉर्ब पाएंगे इस पूरे नैरेटिव में। बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी लाइन है इसकी। काफ़ी इवेंट्स आपको आगे अनफोल्ड होते हुए नजर आएंगे जो कि आपको आपका जो मतलब एक अटेंशन है उसको बांधे रखते हैं। इसमें नगीना भी दिखाई गई है थोड़े से मतलब एक नए अंदाज में, थोड़ी यंग नज़र आ रही हैं और उसका एक सॉफ्ट कॉर्नर है नागराज के प्रति। तो नागराज का ये जो अभियान है अपनी सेल्फ डिस्कवरी का, उसमें वो उसको मदद करती हुई दिख रही है और उसका अपना छोटा सा एक सेल्फिश मोटिव भी है। तो कहानी में बहुत से कैरेक्टर्स आपको देखने को मिलेंगे। वो पापाध्यक्ष वाली जो मतलब एक अदालत चल रही है जहाँ पे सभी सुपर विलेन्स इकट्ठे हैं और बारी बारी अपना कुछ नागराज से जुड़ा हुआ वृत्तांत सुना रहे हैं। सो, ये थोड़ा थोड़ा आपको याद दिलाएगा मैंने मारा ध्रुव का के टाइम पे जो क्राइम कोड बिठाई गई थी, तो उस एपिसोड से कुछ कुछ सिमिलैरिटीज़ आपको इसमें नज़र आएंगी। और उसके बाद भी काफ़ी कुछ है, मतलब इस बार प्रोफेसर नागमणि के बाद अब थोड़ांगा अपने अपना वृत्तांत सुना रहा है, अपनी कहानी सुना रहा है और काफ़ी you know मज़ेदार अंदाज में उसने कहानी सुनाई है। और आगे जाके आप देखेंगे तो और भी किरदार इसमें जुड़ते हैं। तौसी है, महाप्रेत है जिसका एक बहुत बड़ा रोल है इस पूरे नैरेटिव के दौरान, वो आपको देखने को मिलेगा। फिर धीरे धीरे और भी कैरेक्टर्स इसमें जुड़ते हुए देखेंगे। So by the end of it जब आप पहुंचते हैं तो आपको मतलब <clears throat> काफ़ी एक अच्छी सी फीलिंग आती है। अब इस कहानी की एक रोचक बात यह है कि जब आप इसको पढ़ते हैं तो आपको बहुत मज़ा आता है, आप एंजॉय करते हैं स्टोरी लाइन को। And when you start off the comics and then you cross the middle part and then when you move towards the end of it, so आखिर तक आते आते आपको लगता है आपने काफ़ी एक्शन देख लिया है, काफ़ी मनोरंजक स्टफ था। बट uh, आप प्लेजेंटली सरप्राइज हो जाते हैं जब आपको पता चलता है कि एक्चुअल जो Naagparv की कहानी है वो आखिरी पन्नों में ही शुरू हो रही है। So that's that's a big plus this comics has. Comics खत्म होते होते वो अगले पार्ट आरण्यक पर्व के लिए एक जिज्ञासा जगा देती है हमारे मन में कि वो कितना धांसू होने वाला है। और इससे बियॉन्ड मैं आपको कुछ बताऊंगा नहीं, स्पॉयलर्स देना uh, मैं खास पसंद नहीं करता हूँ। और स्पेशली अभी तो संजय सर ने बोला है कि कोई भी रिव्यूअर भाई या कोई नॉर्मल रीडर इस कहानी को डिस्क्लोज ना करें, Naagparv की जो कहानी है, क्योंकि जो अगला पार्ट है आरण्यक पर्व वो इस तरह से लिखा गया है कि वो एक स्पाइन चिलिंग नैरेटिव लेकर आ रहा है हम सब के लिए। सो I respect that. तो दोस्तों ये जो कहानी है वो थ्रू एंड थ्रू अपने आप में सीरियस एलिमेंट्स लिए हुए है। टोनालिटी बिल्कुल सीरियस है, कहीं पे भी आपको हल्के फुल्के मोमेंट्स नज़र नहीं आएंगे। और जाहिर सी बात है, I mean self-discovery वाला कॉन्सेप्ट है, तो ऐसे में जो मुख्य किरदार होता है वो ना सिर्फ बाहर वालों से लड़ रहा होता है, दुनियादारी से लड़ रहा होता है, बल्कि आप खुद से भी लड़ रहा होता है। एक जंग उसके मन में भी चल रही होती है खुद के विचारों से।
सो अंतर्द्वंद कहते हैं शायद उसको। तो ठीक है मतलब ऐसे में कुछ हल्के फुल्के मोमेंट्स एक्सपेक्ट करना थोड़ा बेमानी है but I think Nitin Mishra ji ने जाने अनजाने वो ह्यूमर एलिमेंट इसमें डाल ही दिया है। So usually I don't believe in you know giving out spoilers but ये स्पॉयलर्स नहीं है बट छोटा सा एक uh, एक एक पैनल है जिसको मैं आपके साथ ज़रूर साझा करना चाहूँगा। I have bookmarked it for us yes so वो अनायास ही जो ह्यूमर एलिमेंट्स पैदा हुए वो कैसे हुए? दोस्तों इसमें एक सीक्वेंस है जहाँ पर नागद्वीप का वर्णन किया गया है। और ये बात आप लोग भली भांति जानते हैं कि जहाँ पर नागद्वीप का ज़िक्र किया हो हुआ हो वहाँ पर कालदूत सॉरी सॉरी महात्मा कालदूत का वर्णन होना स्वाभाविक है। और जहाँ पर महात्मा कालदूत आते हैं वहाँ पे उनका एंट्री शॉट आता है जिसमें उनका इंट्रोडक्शन दिया जाता है और वो अपने आप में मतलब ह्यूमर पैदा करने के लिए काफ़ी है। So I just read that out for you and before that I just show it to you ये देखिए यहाँ पर यंग कालदूत जी को दिखाया गया है, महात्मा कालदूत जी को, और उनके उनके प्रेस में कुछ शब्दों का इस्तेमाल किया गया है। So I just read that out for you so it goes like Nagdweep का नेतृत्व था त्रिकाल नागयोद्धा महात्मा कालदूत के हाथों में। So now just be ready for two jokes number one कहते हैं कालदूत को युद्ध में देवता भी पराजित नहीं कर सकते थे। <laughs> अरे यार मतलब देवताओं, यार देवताओं तक तो बात पहुँचती नहीं होगी ना, क्योंकि महात्मा कालदूत को तो वो मतलब लेसर मॉर्टल्स गली के छोटे मोटे विलेन ही पीट पाट के चले जाते थे। सो, मतलब देवता वाला एंगल लाते ही क्यों है? मतलब ये ह्यूमर को ना मतलब टेन फोल्ड और उसके एलिमेंट्स को बढ़ा देता है। So just be ready for joke number two कहते हैं संसार में कालदूत इकलौते ऐसे प्राणी थे जिन्होंने जीवन में कभी पराजय का मुँह नहीं देखा था। कैसे देखेंगे भाई? जब पिटाई कुटाई उनकी इस तबीयत से होती थी कि मतलब ब्रूस डाई के साथ आप क्या ही कुछ देख लोगे। मतलब तो ये दो ऐसे जोक्स है जो जिन्होंने यार मेरे चेहरे पे तो एक मतलब मुस्कान की लहर छा गई। मैं अपने आप को रोक नहीं पाया और हंसा भी ज़बरदस्त तरीके से। See this is one joke about Mahatma Kaldoot which never fails to draw the desired response मतलब आपको हर बार हँसी आ ही जाएगी। This is one joke that never gets old अब देखिए, हम लोग कहानी के बारे में बात कर ही रहे हैं तो मैं थोड़ा लेखनी के बारे में भी एक छोटी सी चीज़ कहना चाहूँगा। हालाँकि नितिन मिश्रा जी से कोई शिकायत नहीं है, बहुत ही ज़बरदस्त राइटर हैं। वो भले ही बहुआयामी प्रतिभा के स्वामी ना हो I don't know about his other talents other than I mean writing but yes लेकिन वो जो आयामों से जुड़ी स्टोरीज होती हैं, बहुत अच्छे से लिखते हैं, बहुत अच्छे से एक्सप्लोर करते हैं। तो उस मामले में कोई शक की गुंजाइश नहीं बट येस लेखनी की एक छोटी सी चीज़ मैं पॉइंट आउट करना चाहता हूँ। बहुत ही छोटी सी चीज़ है। मतलब आजकल जैसे हम डायलॉग्स देते हैं कैरेक्टर्स को, आजकल की कॉमिक्स में तो थोड़ा बिलीवेबिलिटी बढ़ाने के लिए हम उनको ऐसे डायलॉग्स देते हैं जो कि लोग रियल लाइफ में आम बोलचाल की भाषा में यूज़ करते हैं। तो ऐसे में आ, एक एक सीक्वेंस दिया गया है कॉमिक्स में जहाँ पे हिंदू मुस्लिम समुदाय के लोगों के बीच में कुछ टेंशन क्रिएट की जाती है, कुछ उनको गलतफहमी क्रिएट की जाती है ताकि वो आपस में भिड़ें, उनके बीच में टकराव हो। तो एक मुस्लिम कम्युनिटी का आदमी है, वो कहता है कि असहिष्णुता हो रही है हमारी कौम के साथ, अपने ही देश में आतंकी और गद्दार समझा जाता है हमको। फिर दूसरा मुस्लिम गाय कहता है ऑफकोर्स हिंदू गाय ये धर्मांध काफिर हमें नहीं छोड़ेंगे, ख़त्म कर दो इनको। <laughs> मतलब आप इतने शुद्ध हिंदी अगर इनसे बुलवाएँगे, ये तो हम भी नहीं बोलते हैं, ठीक है। सो ये तो वही बात होगी कि आप मतलब थोड़ा सा विश्वसनीयता ख़त्म होती है यहाँ पे। आप उनको सिंपल आम बोलचाल की भाषा में जैसे बात करते हैं वैसे डायलॉग्स दीजिए जो एवरीडे लाइफ में हम लोग यूज़ करते हैं। एक हिंदू कम्युनिटी का कोई पुजारी अगर ऐसे बात बोले, असहिष्णुता और धर्मांध जैसे कठिन शब्दों का प्रयोग करे तो समझ में आता है। वो यहाँ पे नॉर्मल जैसे एक कुछ मुस्लिम कम्युनिटी का बंदा है उसको ऐसे खतरनाक शब्द पकड़ा देते तो थोड़ा सा विश्वसनीयता वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ हो जाती है किरदारों की। Anyway I think this is something very small and can be improved further. So बाकी तो बहुत ही ज़बरदस्त है, कहानी में कोई दिक्कत नहीं है, कहानी बहुत ही ज़बरदस्त है। मतलब आप ये समझ लीजिए ये एक बहुत बड़ा इवेंट है जो कि बहुत ही सक्सेसफुल तरीके से किया गया है। जस्ट that one glitch, बहुत ज़्यादा किरदार इसमें दिखाए गए हैं। uh, ये मतलब this is akin to something like this कि एक शादी में, भव्य शादी में मेहमानों का आना शुरू होता है और जो प्रोमिनेंट जो मेहमान हैं जो पहले आ जाते हैं, जो खास खास गेस्ट हैं, उनको काफ़ी अटेंशन दिया जाता है। Some guest walk in just towards the end of it, तो उनको ज़्यादा टाइम नहीं दे सकते जो मेज़बान वगैरह होते हैं। तो उस वजह से थोड़ा सा अजीब सा लगा कि उनको इंट्रोड्यूस ही क्यों किया जब उनके बारे में ज़्यादा कोई चर्चा नहीं करनी थी। बट I guess अगला जो पार्ट है आरण्यक पर्व, उसमें जो लास्ट में जो किरदार इस कॉमिक्स के आए हैं उनके किरदार के साथ पूरा न्याय होगा। यहाँ पर उनको बस एक मतलब they have just touched upon those characters, उनका बस एंट्री आई है और एक एक फ्रेम उनको दिखाया गया है। सो I think वो जो चीज़ है वो अगले इवेंट में मतलब एक नाराज़ फूफा की तरह वो रिएक्ट कर रहे हैं। इससे पहले ही मुझे लगता है हमारे नितिन मिश्रा जी उनको पर्याप्त फुटेज दे देंगे। सो I think next कहानी के लिए हम लोग बिल्कुल तैयार हैं, जल्दी से जल्दी लेके आइए। तो दोस्तों अब जो मेरी एक छोटी सी कंप्लेन है जिसको मैं ज़ाहिर करना चाहता हूँ, और मेरी ये जो शिकायत है वो सीधे सीधे पब्लिशर महोदय से है। आप देखिए, मैं आपको विजुअली थोड़ा समझाना चाहता हूँ कि वो गलती क्या है। ये देखिए, ये जो महादेव जी के जो इमेज है ऊपर कटिंग की भेंट चढ़ गई है। कटिंग कुछ तरीके से नहीं हुई है जिस वजह से इसका जो विजुअल अपील है वो सफ़र कर रहा है। ऐसा ही एक भारी गलती आगे भी हुई है जिसमें डोगा और नागराज के सर आधे से ज़्यादा उड़ा दिए गए हैं और एक ख़राब कटिंग के चलते हुआ है। अब देखिए होता क्या ना, हेमंत सर का जो इतना ब्यूटीफुल आर्ट है वो इसकी भेंट चढ़ गया है। देखिए संजय सर का नाम गुणवत्ता के लिए हमेशा से जाना जाता है और सीरीज़ के मामले में मैं खुद उनका बहुत बड़ा मुरीद हूँ, बट यहाँ चूक हुई है और इस क्षेत्र में आगे सावधानी बरतने की सख्त ज़रूरत है।
देखिए, एक और चेंज जो मैंने नोटिस किया वो ये था कि जो उसका पिछला पार्ट था Aadi Parv, इसमें मार्जिन प्रिंटिंग का उपयोग किया गया था। जैसे कि आप देख रहे हैं जो आर्ट वर्क है, जो पैनल्स हैं और जो पेजेस के एजेस हैं, उनके बीच में ये वाइट बॉर्डरिंग आपको दिख रही होगी। सो, ये काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। इसके कंपैरिजन में अगर हम देखें तो Naagparv में ब्लीड प्रिंटिंग का उपयोग किया गया है। अब इसमें थोड़ा सा आप टेक्निकलिटी को समझ लीजिए। ब्लीड प्रिंटिंग का इस्तेमाल अक्सर इसलिए किया जाता है कि ता, ताकि किरदार थोड़े बड़े दिखें और एक अलग एक्सपीरियंस मिले रीडर्स को। बट डाउन साइड ये है कि ब्लीड प्रिंटिंग में किरदारों के अंग भंग होने की गुंजाइश बहुत रहती है। पर हमने पास्ट में बहुत बार ऐसा देखा है कि ब्लीड प्रिंटिंग में भी अच्छा काम हुआ है, जैसे कि आतंकहर्ता सीरीज़ और हमारी नागायन। तो छोटे मोटे एरर्स तो चलते हैं, बट ऐसे एरर्स नहीं होने चाहिए जो अंधे को भी नज़र आ जाएं। देखिए, अगर मैं सिर्फ अपनी बात करूं तो जब मैंने फर्स्ट टाइम ये कटिंग एरर नोटिस किया तो मुझे बुरा तो लगा, बट मैं कहानी में बिजी रहा। सो आप ये कह सकते हैं कि ओवरऑल एक्सपीरियंस के हिसाब से देखा जाए तो मेरा अंदर का जो रीडर था वो खुश था, बट जो कलेक्टर था वो बहुत दुखी था। अब बात कर लेते हैं प्राइसिंग की, पेजेस की और नॉवेल्टीज़ की। सो, ये जो Naagparv है, नाइन्टी पेजेस की ये स्टोरी लाइन है और इसका प्राइस है फाइव हंड्रेड रुपीज़ और I think ये डिस्काउंटेड रेट पे अवेलेबल है, दस परसेंट के साथ आ, मिली काफ़ी लोगों को। तो I I think the price is justified. और इसके साथ जो दो नॉवेल्टीज़ हमको मिली हैं वो एक तो ये है, ये एक पोस्ट कार्ड मिला है नागराज का। अगर पुराने दिनों की बात होती तो आ, मैं इसमें अपना फीडबैक लिख के बुराड़ी ऑफिस भेजता, बट इसको मैं एक नॉवेल्टी के तौर पे ही रखूँगा, just what it is meant for. और दूसरा जो नॉवेल्टी हमको मिली है वो Narak Nashak Nagraj का ये खूबसूरत स्टिकर। सो नॉवेल्टी वाइज अच्छी लगी मेरे को। मतलब ये तो एडेड बोनस होता है, मतलब मेन फोकस कहानी और किस तरह से उसका आर्टवर्क हो रखा है उसमें ही हम लोग तृप्त हो जाते हैं। तो ये नॉवेल्टीज जो मिलती हैं वो तो एक बोनस के तौर पे आती हैं। तो ये तो बात होगी इनके नॉवेल्टीज़ और प्राइसिंग वगैरह की। मैं बात करना चाहता हूँ आज खासकर लेटरिंग और पेज डिज़ाइन के बारे में। इस कॉमिक्स में गंगेले ब्रदर्स ने वो काम बखूबी निभाया है। मैं बस उसकी इंपॉर्टेंस के बारे में बात करना चाहता हूँ। ये दोनों तो सिद्धहस्त खिलाड़ी हैं, माहिर खिलाड़ी अपने फ़न में। मैं बस आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ दोस्तों कि लेटरिंग का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, सिमिलरली पेज डिज़ाइन का भी किसी भी कॉमिक्स में। सो, जो ये जो स्पीच बबल्स आप देखते हैं और जो उसमें जो लेटरिंग का काम होता है उसकी लेंथ कितनी रहेगी, वो किस तरह से दिखनी चाहिए, तो वो स्पीच बबल्स कितने बड़े हों कितने छोटे हों, उनकी पोजीशनिंग क्या हो आर्टवर्क के, मतलब उन उन फ्रेम्स में, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। कई बार हमने अक्सर देखा है कि अक्सर ये देखने को आया कि जो स्पीच बबल्स हैं उनकी गलत पोजीशन के कारण आर्ट वर्क थोड़ा सा कमतर नज़र आता है, उसको, उसका जो लुत्फ़ है वो थोड़ा दब जाता है। वहीं अगर उन स्पीच बबल्स को सही तरीके से पोजीशन किया जाए किसी भी फ्रेम में तो वो आर्ट वर्क का मज़ा दुगना हो जाता है। सो, ये सब चीज़ें काफ़ी मैटर करती हैं। मतलब हम अक्सर हम कितना भी कुछ बोल लें कि मतलब जो लेखांकन है और जो चित्रांकन है वो किसी भी कॉमिक्स की प्राणवायु होती है। सो, अगर ये प्राणवायु होती है तो I am sure lettering और पेज डिज़ाइन भी कम नहीं है। वो अगर वो दोनों प्राणवायु है तो ये दोनों आ, उस प्राणवायु की नली के समान है। ओ ठीक है ठीक है ठीक है। कभी कभी ना जोश में मतलब डायलॉग्स निकल जाते हैं but I still repeat lettering और पेज डिज़ाइन भी उतना ही अहम रोल रखते हैं जितना कि uh, लेखांकन और चित्रांकन। It's an overall package तो दोस्तों अब आप पहुँचे हैं हम इस रिव्यू के अंतिम पड़ाव पर which is all about the final verdict और फाइनल वर्डिक्ट ये है कि it's a super story line बहुत अच्छी कॉमिक्स बन पड़ी है। uh, कहानी की हम बात करें तो नितिन मिश्रा जी ने एक बार फिर से कमाल किया है। चित्रांकन की हम बात करें तो हेमंत कुमार जी ने धमाल मचाई है। तो ये जो कॉम्बो है इन दोनों का, नितिन मिश्रा प्लस हेमंत कुमार जी का, ये मतलब हमेशा वर्क करता नज़र आता है। और यहाँ बहुत ही इंजॉयबल राइड रही है हम लोगों की as a reader you will love it कहानी जो है नागराज के इर्द गिर्द घूमती है। Nagraj is at the centre of this story line वो उसका मुख्य किरदार है। और नागराज के यूनिवर्स से जुड़े हुए जो काफ़ी अहम किरदारों से जो आप परिचित हैं, उनमें से काफ़ी किरदारों को आप इस कॉमिक्स में पाएंगे। और बहुत ही इंजॉयबल जर्नी रहेगा आपका ये जो छोटा सा सफ़र है। छोटा नहीं यार, नब्बे पेजेस की स्टोरी है। सो <laughs> मतलब आप इंजॉय करेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी लाइन है। It's it's a complete package अगर आप एक दो चीज़ों को नज़रअंदाज कर दें, थोड़ी बहुत त्रुटियाँ तो हर जगह होती हैं but it comes across as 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 a complete package enjoyable worthy of your time and money इसको आप ज़रूर लें। और इन वन वर्ड अगर मेरे को फिर से कुछ कहना पड़े, इसको समराइज़ करना पड़े तो that is that would be super hit और सुपर हिट जी सुपर हिट और इसी सुपर हिट नोट पर मैं आज आपसे विदा लूँगा। Uh, एक बात, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है so it's okay I mean I can live with this fact but अगर आप कर लेंगे तो अच्छा ही रहेगा because I am planning lot of content for my coming videos दैनिक व्यस्तता के चलते मुझे ज़्यादा टाइम मिल नहीं पाता है बट वीकेंड में मैं पूरी कोशिश करता हूँ कि एटलीस्ट एक वीडियो तो बना पाऊँ। सो uh, काफ़ी कुछ प्लान है। सो, अगर आप जुड़ेंगे इस चैनल से मेरे इस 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 मीडियम से uh, तो हो सकता है मैं आपके साथ एक बड़े पैमाने पे वो चीज़ साझा कर पाऊँ। सो uh, करिए सब्सक्राइब करिए मतलब what is stopping you जल्दी मिलते हैं। इजाज़त दीजिए। Good bye.